दोस्तों IPL दो हज़ार इक्कीस के ऑक्शन के लिए सभी टीमों ने अपनी अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है और आज इस कड़ी में हम बात करेंगे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम के बारे में, जहां पर विराट कोहली की कप्तानी वाली Rcb की टीम IPL के मिनी ऑक्शन में दो प्लेयर्स को मुख्य रूप से टारगेट करेगी और किसी भी हालात में इन दोनों प्लेयर्स को अपने स्क्वाड में इंक्लूड करना चाहेगी। तो आज इस वीडियो में हम आपको इन दोनों प्लेयर्स के रिगार्डिंग पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। और अगर आप भी विराट कोहली के फैन हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि विराट कोहली की टीम यानी कि Rcb के टीम के पास IPL दो हज़ार इक्कीस के मिनी ऑक्शन के लिए पैंतीस करोड़ सत्तर लाख का काफ़ी बेहतरीन पर्स बैलेंस अवेलेबल है और इतनी रकम में इस टीम को दस बड़े प्लेयर्स को खरीदना है। तो ऐसे में ये टीम अपने स्क्वाड से ऑलरेडी दो काफ़ी बड़े प्लेयर्स को रिलीज कर चुकी है, जिसमें डेल स्टेन तो ऑलरेडी Rcb से बाहर हो चुके हैं और आरोन फिंच को Rcb की टीम ने रिलीज कर दिया था। तो इस वजह से इन दोनों प्लेयर्स का रिप्लेसमेंट IPL के ऑक्शन में Rcb की टीम तलाशने वाली है। तो ऐसे में आरोन फिंच के स्थान पर विराट कोहली की टीम स्टीव स्मिथ को अपने स्क्वाड में इंक्लूड करना चाहेगी और अगर स्टीव स्मिथ को Rcb की टीम खरीद लेती है तो इस टीम का प्लेइंग इलेवन काफी ज्यादा बैलेंस और एक्सपीरियंस हो जाएगा, क्योंकि स्टीव स्मिथ के आ जाने से विराट कोहली ओपनिंग कर पाएंगे, वहीं स्टीव स्मिथ नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं। इसके बाद इस लिस्ट में दूसरा बड़ा नाम है डेल स्टेन के रिप्लेसमेंट प्लेयर को लेकर के, जहां पर Rcb की टीम IPL के मिनी ऑक्शन में डेल स्टेन के स्थान पर एक बेहतरीन विदेशी तेज गेंदबाज को खरीदेगी और ये प्लेयर Mitchel Starc रहने वाले हैं। हालांकि इस प्लेयर को किंग्स इलेवन पंजाब की टीम भी टारगेट करेगी, लेकिन विराट कोहली की टीम भी इस प्लेयर को लेकर के दस से पंद्रह करोड़ तक की बिडिंग करेगी और Mitchel Starc को अपने स्क्वाड में इंक्लूड करना चाहेगी। तो आपके अकॉर्डिंग क्या Rcb की टीम को स्टीव स्मिथ और Mitchel Starc को खरीदना चाहिए या फिर नहीं? आप अपनी राय वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और अगर आप विराट कोहली की टीम से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले समय में IPL से रिलेटेड सभी न्यूज सबसे पहले देखने को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।